हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू माई टूप चैनल, संजे केडवी, कैसे हैं आप सुभी लोग, आज हम लोग EBS का प्रेट्टी सेट नंबर दो करने वाले हैं, से पहले हम लोग फर्स्ट प्रेट्टी सेट को कम्प्रीट कर चुके हैं, चलिए प्रिए क्लास को स्टार्ट करते हैं, जैसे कोशन पूशे जा रहा है, तो डॉंट वरी बाउट दैट, चलिए अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं, बिलकुट टूदा पॉइंट होके, हम लोग पढ़ेंगे, बिना किसी टाइम बेस्टिंग के, चलिए सभी लोग अपना स्कोर भी करते हैं साथ-साथ, पह अन बिस्वों के साथ जोड़कर EBS को पढ़ाना है, तो इसके लिए आप एक इकरत EBS कक्षा के लिए योजिना कैसे बनाएंगे, प्लानिंग कैसे करेंगे पढ़ाने के लिए, अलग योजिनाओं में सभी बिस्वों को अलग करेंगे, बिज्ञान एम सामाजी बिज्ञान बिस्वों को मिलाएंगे, एक ही करत का मतलब लिज्ञे जिसको हम कहते हैं, इन्टीग्रेटिडिस का मतलब होता है, जैसे एक ही चीज को सेम टापिक को आप दो जगए पढ़ा रहे हैं, जैसे परियावरन भी से एमाल लिजियों, परियावरन को आप साइन्स में भी रहे हैं, तो इन चीजों को एक ही जगए पढ़ाना, जो भी कामन टॉपिक हैं, उनको अलग अलग ना पढ़ा कर केवल एक ही जगए पढ़ा देना, जिससे की स्नेवस भी कम हो जाएगा, और हमारा पढ़ाना भी ज्यादा उशित रहेगा, इसलिए एक ही करत उपागम की बात की जाती है, इंटीग्रेटिड EBS एप्रोच की बात की जा रही है, सो डीजावराइट ओप्शन, कोच नमबर सेकेंड, निम्न लिगित में से काउन सा यन सीअप दोहजार पाँच के अनुसवार EBS पाड़ करम में सुजाएगा, छे बिसियों में से एक नहीं एक है, जिसको ना पता हूँ, वो नोट डाउन कर ले, यन सीअप दोहजार पाँच ने जो EBS है, इसको पढ़ाने के लिए सीधे सीधे छे थीमें बताई हैं, ठीक है, वो कौन सी थीमें हैं, लिख लीजिए आप, पहला है हमारा परिवार एबं मित्र, क्या है परिवार, जे तिसरी का नाम है जल या पानी, तीन हो गई, चोथी, चोथी का नाम है हमारे आवास, ठीक है, पाँचमी का नाम है यात्र और छेटी का नाम है चीजें कैसे बनाते हैं और कैसे करते हैं मतलब चीजें हम कैसे बनाते हैं चीजें कैसे बनाते राइटिंग पर ध्यन मत दीजी हमारे बोलने उपर ध्यन दो चीजें कैसे बनाते हैं और करते हैं ये छे थीमे हो गई, पूरे EBS के स्लेव उसको इड़ी में बाटा गया, जैसे माल लेजिए, ये आपका पूरा जो क्यूरी उकलम है, जो स्लेव असे वो EBS का है, जे है, EBS है पूरी, ठीक है, EBS है, इसको 6 भागों में बाटा गया है, चार हो गए, एक लाइने था, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, ऐसी 6 थीमों में इसको बाटा गया है, इनके मैंने नाम भी आपको बता दी है, तो 6 में से 1 है, वो कौन सी है, ये एक नाम बताना है, चीजें जो हम बनाते हैं और करते हैं, सो बीज है वराइट आपसर, अभ पुनीत ने अपनी कक्षा पांच के सिचारतियों को मानव सरी की एक रूप रेखा दी, और उन्हें भोजन पिसे पढ़ाने से पहले पाचन तंत्र को बनाने को कहा, पुनीत चाहता था, पुनीत क्या चाहता था? पूनीत मतलब एक teacher है वो अपने करफास के बच्चों को बच्चों के लिए एक body के structure दिखाता है, मतलब कंकाल तंत्र दिखाता है, फिर कहता है बच्चों से, बच्चों को वो पढ़ाने जा रहा है, आज का topic उसका है passion तंत्र, digestive system, वो इससे पहले बच्चों से क्या करता है कि जो है बनाने के लिए कहता ही, एक रूप रखा मतलब जैसे scrverge बनाने के लिए कहता है, एक figure बनाई बनाई है, अनित क्या चाहता है, उसका उद्यस क्या ऐसा करने के पींच है, पाचन से सम्मंदे सिच्छारतियों के विचारों को जानेना, मतलब प्राप्त करना, अच्छे ड्राइंग का उसल नहीं, यह तो आर्ट में करेंगे, पाचन की प्रिक्रिया पर सिच्छारतियों का मूल्यांकर करना, अभी तो पढ़ाने की बात हो रह इतना रहा है, ठीक है, बच्चे उससे रिलेटिट कितनी जानकारी को पहले से जानते हैं, इसके लिए पुनित ऐसा कर रहा है कि बच्चों से वो चित्र बनवाकर देख रहा है, तो यह जावर राइट ओप्सन, आराम से बने रहे हैं क्लास में, लास्ट तक, पर कोशन नम दिर्माड के अलवरूनी के अबलोकर के आधार परकाक्षा 5 के EBS के पॉर्ट पुस्तग में एक अनुच्छेद है, किससे सम्मंदित, मतलब अलवरूनी ने एक चिप्टर लिखाता जो देखा था, उसके बाद बारे में उसने लिखाता तालावों के उपर, ठीक है, पॉर करने में सिच्छारतियों की मदद करता है, यह सिच्छारतियों को उनके अबलोकरनों की रिकार्डी में सिधार करने में मदद करता है, यह सिच्छारतियों को कुछ एक हजार साल पहले भारत में मौझूद तकनीकी की सराहना करने में मदद करता है, यह सिच्छारतियों को इतियास में साथ शेकी भूमिका की स्वराहना करने में मदद करता है, तो बताई कौन सा इसमें सही होगा, अलवरूनी ने शेप्टर का बढ़न किया है, तो उसको रखा क्यों गया, इसके पीछे क्या सिखाने का प्रयास किया जा रहा है, तब देखिए इसमें ये तो सही क्योंकि जो अलवरूनी की बास करेंगे को इतियास से रिलेंच देता है बच्चे, EBS की किलास को हिस्टरी से जोड़ पाएंगे, जिसको इंटीग्रेटिड अप्रोच कहते हैं, या इंटर डिस्प्लिनरी इसमेंबो कहते हैं, इस्टिडी, अंतर बैक्तिक होता है, उसी प गार्डिंग में मदद करता है, नहीं ये तो मदद तो नहीं करेगा, सी, ये सिचार्थियों कुछ एक हजार साल पहले भारत में मौचुद तकनीकी हाज्ये सही है, अब बच्चे जो है हिस्ट्री के मादम से, उनक्षर के मादम से ये जानेगी कि ये हजार साल पहले में साच की भूम का की सराहना करने भी मदद करता है, तो इसे बी सही नहीं है, और तीनों सही है, तो इसलिए इसका आप्शन काउन सही हो जाएगा, ए Q5, EBS की एकी करती साह कर बताईए, जो EBS की जो इंटीग्रेटेड नेशर है, उससे साहता क्या मिलती है, फाइदा क्या है, पार्ट जरिया के भार को कम करने और सिच्छार्थियों को सार सकता, पूर्वक सीखने में, सिच्छार्थी के अंद्रित उपागम का पालन करने और संक्रप्राओं की आधिक संक्या का परचे देने में यहाँ पर गलत हो गया, आधिक संक्या का हमको ज़्यादा परचे नहीं देना है, दी गई सूचनाव बिवरणों को सीखने में नहीं जिये भी नहीं है, पार्ट जरिया के भार को कम करने और बिसिष्ट प्रकणों को पियस करने में नहीं, सभी में जो सबसे ज़्यादा बेश्ट है, एक ही गरत उपागम उसके अंसर पहला होगा, कि सबसे पहली वात्तो है, लर्निंग विदाउट बर्डन, सिच्चा बिना बोच के पहले पार्ट गरम को कम करना, फिर उसके साथी साथ बच्चों को बोचीजे सिखाना जो उनके लिए ज़्यादा सार्थक हो, ज़्यादा मीनिक्फुल हो, इसलिए एई जावर राइट उप्सन, पर्यावरण अध्धन मीक प्रसंद करने को एक युकती की रूपे में उफियोग किया जाता है, मतलब कोशन करने के लिए, एक स्ट्रेटिजी के रूप में प्रियोग किया था, क्यों, ध्यान खीचने के लिए, नीमों के पालन को बढ़ागा देने के लिए, कच्छा कच्छ में जिग्यासा को बढ़ाने के लिए, अनुसासन को बनाया रखने के लिए, तो देखिए जो इसमें परसन पूँचने से बच्चा सुत्वेद एक्टिव होता है, इलास जीवान थ होती है, जिसमें बच्चे कोशन पूँच रहे हैं, ठीक है, अध्याप होगा कि बच्चेयों के अंदर एक क्यूरियोसिटी डिबलक होगी बच्चेयों सीखने के पर अधिक लालाईत होंगे उतसाहित होंगे उनकी जिग्यासा बनेगी सो सीजावराइट ओप्शन अपनी कक्छा में पचास से अधिक छात्रों के साथ बाणी बाणी नहीं बोलने वाली बाणी नाम है के साथ बाणी उन्हें एक ऐसी गत्विती से में जोड़ना चाहती है जिसमें सीखने को बढ़ाने के लिए अधिकतम संक्या में इंद्रिया सामिलो जैसे हम लोग के अबल इसमें, अगर हम कोई चीज पढ़ रहा है तो उसमें बहुत कम हमारी इंद्रिया एक्टिव हैं, यह दो देखना है, आखें हैं, और सुनिना है, रोशीचे हैं, और जब हम काम को करते हैं, तो सबसे जादा हमारी जो इंद्रिया वो एक्टिव होती है निम्न में से कौन सा क्रिया कलाप उपरोक्त कार के लिए ठीक होगा, ऐसे कौन सी क्रिया कलाप है, एक्टिविटी है, जिसके जोरा बाणी अपने बच्चों को सिखाने के लिए सबसे ज़्यादा इंद्रियों का यूज़ कर सकती है, बताईए, समू चर्चा को बस देखें, जब हम फिल्ट्रिप पर जाते हैं, तूर पर जाते हैं, तब सबसे जाता है, एक्टिव होते हैं, तब सबसे जाता है, हमारी इंद्रियों काम करती हैं, देखना है, चूना है, बातचीत करना है, अब बिल्गुल हमारा रियल जो है, इंट्रेक्शन होती है, स स्वस्ति इस आवर राइट आप्शन आठमा देखिए बच्चों को परियावर्ण अध्यन सीखने में प्रहाल साली तरीके से जोड़ा जा सकता है के दोरा वर जो है अपनने में निगेटिव एंवार्मेंट को सिखाने के लिए जो है अपने अब निगेटिव है इनवार्मेंट को रहा है। प्रियोग करेंगे, so a b is correct, option d is right, बताईए इसमें क्या कर्स का प्रियोग करेंगे, यह तो बहुत इजी खोशन है, कर लिजे इतका आंसर, निमने लिक्त सेखने के काउन से सिध्धान्त का प्रियाबन अध्धने में अनुसरन होता है, मतलब प्रियाबन अध्धने के लिए क से द्धन्त का प्रियोग करते हैं, अग्यात से ग्यात की ओर, उपर था अग्यात से ग्यात, बैसिविक से इस्थानिये, अमूर्त से अमूर्त, यह उल्टा लिखा है, अमूर्त से अमूर्त होना चाहिए, यह उल्टा लिखा है, इस्थानिये से बैसिविक होना चाहिए, और अज्यात से अज्यात कुछ नहीं होता है, वलकि ग्यात से अज्यात की और, यह किसमें और भी ज़्यादा करने के लिए बना देते हैं, आफसन, ग्यान से अज्यान की और, ग्यान से अज्यान की और, मतलब जो बच्चा जानता है, उस चीज़ को भूला देना, ठीक है, त अज्यात से अज्यात की और कोशन नमबर 10 परियावरन अधन में सिल्बकला और शित्रकला को सम्हू में करके सीखने परवल दिया गया कि बच्चे जो है वो अकेले ना सीखे ले इंडिविजिली ना सीखे बलके गुरुप में सीखे ठीक गुरुप बनाकर वो सीखे हैं ऐसा क्यों किया जाता है कक्चा की अनुस्वासन हिंता को रोकने के लिए सम्हू में सीखना सिच्चकों के लिए एक आसान और प्रभावस्वाली उखती है अनुस्वासन हिंता की बात की जा रही है समू में सीखना सहिपाटी द्वारा सीखने को प्रोथ साइथ करता है समू में सीखना कक्षा में सामाजी कंता क्रिया को बढ़ाबा देता है यह तो सही ही है समू में सीखना परियावन अधन के पाट क्रम को समय पर पूरा करना नहीं में मदद करता है ने ये तो बात नहीं है, तो देखे C तो सही ही होगा, अब C कहां कहां है, A में है, B में है, D में, तुझे इन में से एक होगा, और B क्या है, समू में सीखना, सह पाठी द्वारा सीखने को प्रणत्रसाइद करता J B सही है, तो B C इसमें दो ही सही है, अर शासन हिंता से इसका को B नहीं है, तो ये तो होगा नहीं, ये नहीं होगा तो J B नहीं होगा, J B नहीं होगा, तो कहौन होगा, A देखिए एक कक्चा पांच की सिच्छी का एक करिया कलाब का संचारिन करती है एक्टिविटी करती है जिसमें बै कक्चा के बच्चों से फर्ज पर चीनी के कुछ दाने डालने को कहती है और उनको चीटियों के आने का इंतिजार करने को कहती है कि अब आपने चीनी के दाने डाले हैं थोड़ी ही देर में चीटियां यहाँ पर आ जाएंगी ठीक है बच्चों को इस क्रिया कलाब से अर्थ पूर्ण सीखने को मिल सकता है यदे सिच्छक अब बच्चे जो है एक्टिविटी के वादिमते बच्चे कैसे सीख सकते हैं बच्चों को क्रिया कलाब का अविलोकन अनुभव साजा और उस पर चर्चा करने को प्रेडित करती है तिक अनुभव साजा करने के मतलब एक दिसरे की बातों को समझना बच्चों को कुरिया कलाब से संबंदित प्रसनों को घर से करने के लिए प्रेडित करती है नहीं जे घर से नहीं बच्चों को कुरिया कलाब का आवलोकन करने को प्रेडित करती है बच्चों को अपने अनुभव साजा करने को प्रेडित करती है देखिए इसमें जो सबसे जाता सही है वो यह वाला है बच्चों को कुरिया कलाब का अब लोकित करें ठीक है observation करें कि कैसे चीटियां आती है अनुभव साजा करें एक दुसरे से और फिर उस पर चर्चा करने को प्रेरित करती है ऐसी होना चाहिए question number 12 बच्चों का परियावन अध्धन को सीखने के लिए खोजने के द्वारा परियावत समय दिया जाता है यह इंगित करता है कीवत क्या इंगित करता है मतलब बच्चे हैं उनको EBS को सीखने के लिए जैसे फुल टाइम दिया जाता है अबसर दिये जाते है कोई टाइम की बाउंडेसर नहीं है इसकार से सीखने पर बल दिया जाता है तो यह क्या चीज को सूचित करता है परियावन अध्धन बाल के अंद्रित है बाल के अंद्रित है परियावन अध्धन सिख्चक के अंद्रित है प्रियाबर्ण याद करके सीखा जाता है याद करके सीखा जाता है प्रियाबर्ण अद्दन सूचनाओं के द्वरा सीखा जाता है देखे सूचनाओं के द्वरा सीखना याद करना अपने हमें दोनों निगेटिव हैं और सिच्छक के अंद्रित नहीं इसमें कंसा पढ़ा ही इसलिए हमारा यह सही होगा कभी वी अगर आपको सिच्छे के अंद्रित याद करना रटना कंठस्ती करन ठीक है सूचिनाओं को ज्यादा से ज्यादा पढ़ना मिल जाए आपसन गलत होते हैं तेरा निम्न लेगत में से कौन सा परियावन अध्धन पाड करम के सुजावित प्रकरणों का उप प्रकरणा है देखें अभी मैंने आपको छे थीमें बताएं थी इसके लिए परियावन के रिवाज कर ली जन्दी से जन्दी देखें कौन कौन सी थी परिवारेवां मित्र दूसरी थी भोजन अच्छा सुकें से कोई मतलब नहीं आपको याद होना चाहिए परिवारेवन भोजन पानी आवास यात्रा और चीजें कैसे बनाते हैं और कैसे करते हैं अब इन में जो छेतो थीमे हो गए, अब इसमें जो पहली वाली थीमती जिसका मैंने आपको नाम बताया था, परिवार एवं मित्र, कौन सी थी? परिवार एवं मित्र, परिवार वं मित्र, इतको पुना जो इसकिल्स, जितको सब इसकिल्स कहते हैं, ठीक है, उप काउसल में बाटा गया चार वागों में पहली का नाम है क्या है काम और खेल दुसरा है इमारा जानवर तिसरा है मारा पोदे य। चूथा है आपसी सम्बंद थी हुझत्त मित्र काॉन हैमारे पोदे हैं जानवर हैं काम और खेल तो यह चार चीजें की किया हैं उनको क्या कह सकते हैं इनको हम सबी स्किल कह सकते हैं ध्यार कर लिजी एक बार रिवाइज करें लिजी परिवार इवं मित्र में कौन-कौन सामिल है इसमें चार चीजें सामिल है आपसी संबंद, दूसरी है इसका काम एवन खेल काम बाग खेल तिसरा हमारा जानवर और चॉधा हमारा पौध है तो यह चार सब्धी में है किसके अंतर गताती है परिवार एवन मित्र के अंतर गताती है जो छाटने को आती है याद कर लीजिए अब बताईए, उप प्रक्रमण है, सब का उसल का उन सा है, जानवर, हम चीजे कैसे बनाते हैं, परिवारिबं मित्र, भोजन, देखें, भोजन, परिवारिबं मित्र, हम चीजे कैसे बनाते हैं, जे तीनों थीमे हैं, जब कि जानवर क्या है, जे उप प्रक्रमण है, किसके अंतरगत आता है परिवारिवं मित्र के अंतरगत आता है तो ए जावर राइट ओप्सन इसमें ए सही हो जाएगा कोशन नमबर चौधा निम्र निकित में से क्या परियावण अध्यन के सिच्छक के लिए बांचनी गतिवी दिये मतलब कि इसी कवंसी गतिवी दिये जिसको परियावण का जो टीचर है इबी इसका टीचर है जिसको करवाना चाहिए परियावण अध्यन के छे प्रक्रणों का रेखिये आयुजन केवल ऐसे सीधे सीधे पड़ा देना रटा देना केवल तो अपने आप में निगेटिव बड़ है केवल पाट पस्तकों पर आधारित रहना आसरित रहना बिविन कक्षाओं के बहुत सांत कृतिक छेत्र को संबोधित करना परियावण अध्यन की अभिधारनाओं से संबोधित करना चाहिए पंद्रमा क्या है परियावण अध्यन के पाट क्रम में उपविशियों अब चाहिए उसको उपविशिय का हो चाहिए सब थीम तका हो छेत्व थीमे हो गई और चार क्या हो गई सब थीम के इस्तान पर उपविशियों कहने के इस्तान पर थीम को प्रिस्तावित किया है अब इसे नहीं कहा गया, थीम कहा गया, थीम सब्धिम ऐसा क्यों कहा गया है? EBS के सिलेवस के लिए बच्चों के परवेसिये बोध में प्रद्धी करने के लिए, बच्चों के इस्थानी परवेस के मुद्धों से जुड़े हुए और अंता संब्धिस समझ के विकास के लिए, यहीं सही है, बच्चे जो आपस में जानते हैं, जो उनकी सामाजी जानकारी उससे रिलेटिट उनको पढ़ाया जाए, इसलिए थीम सब्धिका प्रयोग किया गया है विशाय उपविशाय की जगे पर, जैसे भोजन है, परिवार है, जेल है यहां अपसी सम्बंद, परिवार इब मित्र हैं, आयात्रा है, चीजें कैसे बनाते हैं और करते हैं, छे थीमे हैं, निम्न लिकित में से कौन सा परियावर्ण अध्यन, दुबारा आग्या परियावर्ण अध्यन परडगरम के छे मुख थीमों में से एक है, थीम पहशाननी है, आवास हम चीजें कैसे बनाते हैं, काम और खेल, भोजन, नहीं है, देखिए हमने भी गल्त पड़ दिया था कोचन, यहां पर लिका नहीं है, इन में से छे थीमों में से तीन तो थीमे हैं, एक थीम नहीं है, वो कौन थी ची थीम नहीं है, तो देखिए परिवार भी है, पानी भी है, आवास भी है, यात्रा भी है, लेकिन जो काम और खेल है, यह सब थीम है, कित के अंतरगत, परिवार यह मित्र के अंतरगत आता है, तो इसलिए जिए सब थीम है, मुख थीम परियावर्ण अध्यन में बच्चों को जोड़ने की सबसे प्रभाव सारी युक्ति है मैं थाड़ है बताईए आप परियावर्ण में कैसे बच्चों को उनकी रियल लाइप से कनेक्ट करकर पढ़ा सकते हैं पाड़ कुस्तक का पठन सिच्छक दोरा ब्याख्याय अब परिभासाम को हतोर सबसाइद किया गया है निम ने लिखत में से कौन सा एक परियावरण अधिन के संबने सच नहीं है, अजगी हमने भी पकड लिया, नहीं वाला कोऽ्षन है, तीन तो चीज़ें सही है, एक गलत है, वो गलत ढोड़ी है, परियावरण अधिन बाल के अंदरे तद्द्देन सही है, परियावन अद्धन बच्चों को अपने परिवेस को खूजने का अपसर देता है जे भी सही है परियावन अद्धन बढ़नों और परिवहासाओं पर बन देता है नहीं जे वात गलत है परिवासाओं की बात की जारे ब्याख्यानों की बात की जारे वो गलत है तो जे गलत है और जो गलत है वो ही सही है किमकि हमको नहीं वाला बताना है नकारात्मक कोश्चन है तो नकारात्मक कालाई नकारात्मक इसलिए स्रीजावराई ओप्सन परियाबरना अद्धिन की प्रकर्ति यह की करता है हां सही बात है इंटीग्रेटेड़ है जे भी सही है एक सिच्छा को बिजिबल नहीं है ना चलिए बिजिबल करते हैं एक सिच्छक हमेशा क्रिया कलापों को कराने के बाद प्रसनों और चर्चाओं का संचालन करता है मतलब पहले तो इसने को एक्टिविटी करवा दी बाद में को अच्छों से प्रसन पूंचिता है और चर्चा करता है परफनो चर्चाओं का संचलन करने का उद्देस से वो कीवो ऐसा करता उसका उद्देस क्या है शिचक्म बच्चों की प्रिक्रिया कौसल का मतलब सीखने की प्रिक्रिया का आंक लन बच्चों को खोजने का अफसर ये तो सही है बच्चों को अपनी अव्यक्ति का अफसर ये भी सही है बच्चों में उनके सीखने की गती के आधार पर विभेत करना बाटना नहीं ये काम आप नहीं करेंगे कौन बच्चा तीजी से सीखता है, कौन दीनी गती से सीखता है, ऐसा आपको कुछ भी नहीं करना है, तो D तो गलत हो गया, सभी फिर कौन बच्चा है, ये तीनों सभी है, ये भी C, ये कौन से वाले में C आप्सन में, इतना अच्छा कोशन है, एक सिख्चक, खाना किस प्रकार से खराब होता है, और एक प्रियोग करता है, सिख्चक बच्चों के सम्हू बनाकर, ठीके गुरूप में, उनको प्रियोग से सम्बंदिस सामिग्री देता है, सिख्चक बच्चों के सम्हू क्यों बनाता है, मतलब गुरूप लर्निंग की उकर वाई जा रहे हैं, ले भाई घृट्स की जीगो दिहान कर लेना, सहय पाठी अद्गम का समर्थन करता है, मतलब पियर लर्निंग का समर्थन करता है, ये बच्चों की सामाजी करता करिया मतलब सो बाइटी में बाच्चीत करना या सासात में सीकना तो जे भी सही है समू अदिगम बिना बोज के परहावन अधिन के अदिगम का प्रवावसाली तरीका है समू अदिगम के लिए D पड़ते काग्षा में अनुवासर बनाए रखने के लिए समू अधिगम एक मैत्पूर्ण उखती है तो केवल अनुवासर बनाए रखने के लिए आप ऐसा नहीं करेंगे आप ऐसा नहीं कर सकते हैं चिके है? तो ये D वाला तो गलत हो गया, सही कौन सा है, देखें इसमें जो सही होगा सामाजी कनता करिया, B ये तो सही है, और A सह पाथ ये दिगम का समर्शन करता है, तो थोड़ा कोशिन पर ध्यान लगाया करो, टाम लगाया करो, एक संग जन्दी वाजिन ही नहीं गलत हो जाए, तो सुसमा चहाती है कि उसके छात्रों को पेडों के संरचन, ठीक है, प्लांट कंजरिवेशन के लिए संब्यदन सील बनाया जाए, निमनलकित में से काउंसी, ऐसी करने की सबसे उप्यूगत रणनीती, ऐसा करने के लिए, मतलब पेडों के संरचन को पढ़ाने के लिए संब् बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, जिससे बच्चे प्यूदों के पर संब्यदन सील हो जाए, कक्षा में बहताय उजित करना, क्यार फार्वर रूप से डिसकर्शन करवाना, समू चर्चा, पोस्टर बनवाना, बच्चों को एक पौधे को अपनाने और पोसित करन बच्चों से कहेंगी, कि सभी बच्चे एक एक पौधा लगाएंगे, ठीका, और उस पर टाइम से टाइम पानी देते रहेंगे, उसको खात पानी देंगे, जिससे बढ़ा हो जाए, तो बच्चे सबसे ज़्यादा इससे संब्यदन सील होंगे, क्योंकि इसमें सबसे ज़ राइट ओप्शन, बाइस नंबर में क्या है, अभै ने अपने छात्रों से उन बीवारियों पर सम्हू में एक सरवेच्चन करने के लिए कहा, जिनसे उनके पडोस के लोग पीडित थे, पाट पुस्तक में सरवेच्चन का उलेख नहीं किया गया है, ठीक है, इस सिच्चन हैगम की रिणरीती के लिए काउन सा विकल प्रसांगिक नहीं है, मतलब गलत है, ठीक है, तीन तो सही है, एक गलत है, जो गलत है वो ही हमको छाटना है, इसने समदाय के साथ बाच्चित क करने का अभसर मिलता है, हाँ, बिल्कुल मिलता है, इसमें बच्चों को बास्तिवक जीवन के साथ सेखने में मदद मिलती है, जे भी सही है, इसमें बच्चों को डेटा हैंडलिंग समझने और एक साथ काम करने में सचम बनाया है, जो था क्या है, इससे समदाय को उन बीमा प्रसांगिक नहीं है कि हम बच्चों को सिखाने पर फोकस कर रहे हैं ना कि अविये उनको हम बढ़ी डेटा हेंडिलिंग शुखाने की बात कर रहे हैं तो यही प्रसांगिक नहीं है सी वाला तो इस देखिए कि रिए कितना अच्छा कोचन है आपात कालीन परस्तितियों के बारे में बात करने के लिए प्रिया एक टीचर है प्रिया ने बच्चों के अनभव पूँचे जब उन्हें काभी आपात इस्तिती का सामना करना पड़ा बच्चों ने आग बिजली के जटके सड़क दर रटनाओं के साथ अपने अनभव सुनाए उन्होंने परसन पूँचे उनकी मौजूद दा समझ का आंकलन किया और समच यार पत्रों से सड़क सुरच्चा बिग्यापनों जैसे संसादनों का उप्योग करके सुरच्चा पहल देशव परचर्चा के लिए LPG और इलेक्ट्रिक बिल का इस्तेमाल किया बिलकुल सीखने के लिए समझाने के लिए LPG सिलेंडर जिसको रसोई वारा सिलेंडर भी कहते हैं और इलेक्ट्रिक बिल जो हमारा बिजली का विल आता इससे बिल का उसने प्रियोग किया सिखाने क प्रिया द्वारा अपनाया गया सबसे उपिक्त दृष्टिकों कहुं साइबुक कि इसके माद दर्म से बच्चों को सिखाने का प्रियास कर रही है। किस राष्ट ये पार्ट चरिया फ्रेम बर्क येंसियव ने प्राथमिक इस्तर पर एक ही क्रत पार्ट चरिया के रूपे में पढ़ाई जाने के लिए पर्यावन अध्यन की सिपारित की देखें यनसियव पांच बार आचुकी है 1975, 1988, 2000, 2005 और एक बार इसमें हो रहाई थी पांच में मुझे द्यान नहीं आ रहा है एक बार इसमें नसियव आधी छटी आने वाली है योगि 2021 बर आई ती छटी वी आ चुकी है तो इसमें कौन सी हो जाएगी जिसने एक ही ग्रत के रूपे में ठीक, Integrated EBS को पढ़ाने की बात की है, वो कौन सी NCF है, वो NCF हमारी 2005 है, इसमें Integrated मतलब परियावण को अलग से मत पढ़ाईए, परियावण को इनी सब्जेक्ट में Integrate करकर पढ़ाईए, क्लास फर्स्ट और सेकेंड के लिए, फर्स्ट और सेकेंड में परिया नहीं होती है, इतको Language और गड़ित के माध्यम से पढ़ाया जाता है, यह पूशा गया कोशन है, कि कच्चा यह करदों में परियावण की कोई बुक नहीं है, तो इसको पढ़ाया किसके माध्यम से जाता है, इतको पढ़ाया जाता है भासा और गड़ित के माध्यम से, कोशन नमबर 25 विद्याले में मिड्डे मील के साहे के लिए काउन साथ सबसे प्रासांगे के बता है मिड्डे मेरी के लिए काउन सबसे ज़्याद अच्छा रहेगा सिछन अधिगम के साथ इसका कोई लेना देना नहीं है मतलब टीचिंग लेनिंग के लिए मिड्डे मिल काउन कोई प्रियोग नहीं कर सकते हैं यह EBS सिछन अधिगम के लिए एक अच्छा सिछन अधिगम का अवसर हो सकता है पता कैसे क्योंकि आप ध्यान कीजिए अभी मैंने छेती में आपको बताएं थी कि उसमें एक भोजन भी था जल भी था आवास था यात्रा था जो भोजन है जब बच्चे खाना खाते तो उनको हम खाना से संबंदित जानकारी दे सकते हैं सुचना दे सकते हैं समझा सकते हैं तब इसलिए हम मिट्टे मेल का प्रियोग इस चीप थीम को पढ़ाने के लिए कर सकते हैं सो बी जावर राइट ओप्शन कोशन नमबर ट्वन्टिसिक्स ई बी यस कक्षा में समू में सेखने का क्या उद्ध्य से बताएं कीवियस में फिर वही बाता है कि गुरूप लर्निंग की बात क्यूं की जाती है लड़कें लड़कियां अलग-अलग सीख सकते हैं काम और उच्प्रदसन वाले चाप्रों को अलग करना नहीं आप किसी को अलग नहीं करेंगे गलत सायोग के मूल्यों को लागू करने और एक साथ काम करने के लिए प्रतेग बच्चे को सक्त्रिय रूप से बहग लेने और सीखने में सच्छन बनाना यही सही है सबका साथ सबका विका सब सीखे साथ साथ में सीखे गुरूप लर्निंग करें इसलिए EBS में सम्हू में सिखाया जाता है तो C, Java, Right, Option चलिए और चार कोश्चन बने बचे हैं इसमें बताईएगा पढ़ी है कोश्चन निम्न लिखित सभी कथन परियावन अधिन में सामोहिक रूप से क्रिया कलापों में सलना ग्रमतल होता बिजी रखना सिखकों और विद्याट्थियों के पच्छ में तरक प्रस्तित करते हैं केवल एक कथन को छोड़कर देखिन निगेटिव कोश्चन एक को छोड़कर तीन कर रहे हैं एक नहीं कर रहा जो नहीं कर रहा इक पता करना है कथन कंसा है जो निकारात्मक है बच्चे परस्पर सामन्जस और सायोग करना सीखते हैं गुरूप लर्निंग में बच्चे दूसरे बच्चों से बात और भाइस करने में से अधिक सीखते हैं जे भी सही है सामू कुरिया कलापों की बज़े से बच्चे अंकुफलवदी में अच्छा सुधार प्रदर्सित करते हैं बताईए इतका कहने का मतलब जे है कि जितने अच्छी परकार से बच्चे बच्चे सामू में सीखेंगे तब उनके सीखने की जमता भी अच्छी हो जाएगी अच्छी परकार से सीखेंगे और जब अच्छा सीखेंगे तब अच्छी परफार में स्पी करेंगे तब उनके नमबर भी अच्छे आएगे जे भी सही है चौधा क्या कहते है प्रावणों के समर्थन से बच्चों को अपनी छमता से अधिक ज्यान के निर्माण में साहता मिल सकती है देखे इतका जो आंसर आयोग ने माना है वो सी माना है इसमें कौन सा दुबारा पढ़ते हैं दुबारा पढ़ लेजिए वाई ठीक है यही चैलेंज होता है कोई बात नहीं नेमने लिखे सभी कतन परियावण अधिन में सामुई कुरूप से क्रिया कलापों में सनलगन बनाय रखना जोड़के रखना सिच्छकों में बिद्यार्तियों की पच्छ में कथन प्रिस्तित करते हैं सिच्छक और बिद्यार्ति ठीक है केवल एक कथन को छोण कर कित कथन को छोण कर सामुई कुरूप से क्रिया कलापों में बच्छे परस पर पड़ीज रहा कन्दे में अधिक सीकते हैं परोनों के समर्थन से और इसमें एक को छोण कर यह सी नहीं होगा ठीक है डी नहीं सी होगा इसमें आंसर जे वाला होगा परोनों के से जब मतलब बड़े बुड़े लोगों थे जब वो इंटरेक्ट करेंगे तब वो सीखेंगे ठीक है और नहीं नहीं जानकारी उनको पता चिलेगी कि जैसे पहले कौन कौन से पेंड पाय जाते ते यासे ती-चालिस साल पहले जो अब हमारे इ एक सिच्चक प्रतेक बच्चे को अपने घर की रद्दी सामिग्री से कुछ उपयोगी बस्त बनाने को कहता है ठीक है कि जो भी तुम्हारे हां रद्दी पड़ी हो चीज पड़ी हो उससे अच्छी चीजे बता ही जिनका हम परियोग कर सकते हैं सिच्चक का सैच्चिक अभिपराय नहीं है ठीक है तीन तो अभिपराय का मतलब होता है अभिपराय माने होता मतलब तो सिच्चक का तीन तो मतलब है इसमें से एक मतलब नहीं है वो कौन सा नहीं है कूड़े से बनी स्रेष्ट बस्तूरों की प्रदसनी आयुजित करना हाँ हो सकता है कक्षा के स्रेष्ट बिद्यार्थियों के बारे में नड़य करना नहीं यही गलत है क्योंकि आप इससे कौन स्रेश्ट है, कौन कम स्रेश्ट है इस बात का निधार्णा नहीं कर सकते हैं तो ये teacher का कभी भी अभिपराय नहीं हो सकता है क्योंकि बच्चों को बाटना, उनकी labeling करना ये अपने आप में negative है तो यही नहीं होगा, और जो नहीं होगा वो ही सही होगा, यह अध्यापक का कभी भी अध्राय नहीं होगा 29 एक सिच्चक अपने विद्यार्थियों को विभिन पसुओं के चित्र देता है, अलग-अलग प्रकार के और उन पसुओं पर रंग भरने को कहता है, जैसे हाती है, गोड़ा है, गाय है, गदहा है, सभी के चित्र दियार्थियों का सभी पर रंग भरो, जो हमारे घरों में नहीं रहते हैं, उन पर देता है, वो कहता है, उनके घरों में, जो हमारे घरों में नहीं रहते हैं, जह सेर रहते हैं, चीता है, भादू है. इदकरीया कलाब का उद्विस क्या है बताईए है? स्रजनात्मक्ता का अविकास करना, अब लोकन का विकास, बरगी करण का अविकास, देटा संग्रे का विकास करना क्या है इसका मतलब तो देखिए परगी कण का मतलब है यहाँ पर बच्चे यह सीखेंगे कि kaunstäini वहले जो domestic होते हैं, जो हमारे घर में रहते हैं lu जह सहीडी वाला भुट्डरी हइजसे गाय है, घोड़ा आपसर मिलेगा कौन सा भालू है कौन सा जीत है कौन सा सेर है तो बीवी से अब लोकन भी एत रिजनात्मक्ता का भी विकास होका तो एबीसी है एबीसी कहा है सी सी जावराइट ओप्शन लास्ट कोशन है कोशन नमबर 30 परियाबन अधिन के पाड़ करम जिसे 6 उप विसेओं के चतुरदिक निर्मित किया गया है पाओधों और पसु को जान भूज कर परिवार और मित्र जो उप रभी हम बता रहे थे परिवार और मित्र में थीमाए इसके अंतरगत पसुन मतलब जान बर अर पाओधों को रखा गया है उप विथे के अंतरगत सम्लित किया गया है इसके लिए निम्रे लिक्त में से एक कारण को छोड़ कर एक को छोड़ कर मतलब निगेटिव कोशन है समझीए सेथ सभी कारण हो सकते हैं और कौन कौन से कारण हो सकते हैं वह एक कारण कौन सा है बताईए वो कौन सा कारण है एक को छोड़ कर विद्यार्थियों को बिज्ञान के दृष्टि कोण से पौदे और पसुगों को समझने में सचम बनाना सामाजिक और सान्सकृतिक संद्रब में पौदों और पसुओं के इस्थान रिधार्थ करने में बिद्यार्थियों की स्रायता करना इस बात को उभारना की किस प्रकार मनस एक दुसरे से धनिश्ट संबंदों को साजा करते हैं ये भी है इस बात को उभारना की किस प्रकार कुछ संदारों के जीवन जैसे हमारे आदिवासी भाई भाईन होते हैं और आज जीविकाई बिसेथ पसुओं या पौदों से घरिष्ट रूप से जुड़ी हुई है तो देखी इसमें जो है ये वाला नहीं होगा क्यों नहीं होगा मैं बताओं क्यूंकि बच्चे जो है बिज्ञान के दृष्ट कोर से नहीं देखते हैं इसलिए ऐसा नहीं किया गया बलकि इसलिए किया गया है कि बच्चे होलिस्टिक रूप से देखते हैं एक ही करत रू लिए एक लाद को complete करते हैं, जिसने भी subscribe ना किया channel को, प्लीज सब्सक्राइब कर लें, जल्दी से जल्दी 1000 तो पूरे करीड दीजिए, ठीक है? हमारा परिवार जब यह आजारिका हो जाएगा तो बहुत जयाता है खुसी योगी हम लोगों को सब्सक्राइब करें चैनल को सभी लोग सिखर करें को लाइक तो सभी लोग करें कमेंट भी किया करें जिससे हमको क्雲ास के बारे में पता चले इसको जोईन कर लीजिए यह हमारा टेलिग्राम गुरूप है इस पर क्लिक करें तो इसे खुल जाएगा जिससे आपको यहां पर पीडियाप मिल जाए आप अपने डाउट पूछ रखते हैं थैंक्यू थैंक्यू फार बाचिंग